So hello guys, this is Uday and you are watching students empire. Guys आज के इस वीडियो में हम लोग करेंगे चैप्टर वन का क्वेश्चन नंबर सिक्स तक हमने प्रीवियस वीडियो में कर रखे थे, तो उसको देखना है तो आप लोग डेफिनेटली प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हो, ठीक है, या डिस्क्रिप्शन बॉक्स को भी चेक कर सकते हो। आज हम लोग करेंगे क्वेश्चन नंबर सेवन, उसमें भी सेम वही टाइप का क्वेश्चन है जो हम शुरू से सॉल्व करते आ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव सिक्स सब में वही था, बैलेंसिंग करना, बस क्वेश्चन को घुमा फिरा कर बार बार दिया जा रहा है। कभी आपको लैंग्वेज में देता है इक्वेशन लिख के बैलेंस करना होता है, कभी इक्वेशन दे दिया था पिछले बार उसको बैलेंस किया थे। इस बार हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन में फिर लैंग्वेज लिख कर दिया और उसको हमको बैलेंस करना है। तो लैंग्वेज जो लिखा लिख दिया है तो उसको इक्वेशन में हम लोग कन्वर्ट करेंगे और उसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए जल्दी जल्दी से इसको हम लोग सॉल्व कर लेते हैं। ये है क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन में जल्दी से हम लोग सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन का ए नंबर में पहला इक्वेशन में दिया हुआ है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, तो आपको इस सब का फार्मूला पता होना चाहिए क्योंकि इसमें लैंग्वेज में लिखा है। और कैल्शियम कार्बन डाइऑक्साइड जो दे रहा है calcium carbonate C A C O three plus water release कर रहा है एच टू ओ, ठीक है। तो इसको जल्दी से बैलेंस करते हैं। तो बैलेंस करना तो हमने प्रीवियस वीडियो में बता ही रखा है, तो जल्दी जल्दी से बैलेंस कर देते हैं। तो यहाँ पर हो गया दो दो चार और ये हो गया तीन एक चार। ऑक्सीजन बैलेंस है, हाइड्रोजन दो है, हाइड्रोजन दो है, कैल्शियम यहाँ पर एक एक, ठीक है। ये तो लगता है बैलेंस्ड ही है, देख सकते हो, ये हमको लग रहा है ये बैलेंस्ड है पहले से ही। तो अब क्वेश्चन नंबर बी को देखते हैं जिसमें है zinc plus silver nitrate. Silver nitrate होता है ए जी एन ओ थ्री, जो क्या बना रहा है, जो दे रहा है प्रोडक्ट साइड में zinc nitrate Z N N O three, zinc nitrate Z N N O three, तो ये होल टू जाएगा प्लस प्लस सिल्वर ए जी। तो इसमें देखते हैं ऑक्सीजन को, देखो पहले तीन है, यहाँ पर छः है, यहाँ पर छः है और ऑक्सीजन नाइट्रोजन यहाँ पर दो है। तो चलो इसको पहले छः बनाते हैं, यहाँ ऑक्सीजन तीन ही है तो इसको छः करने के लिए टू से मल्टीप्लाई कोफिशिएंट में, तो दो सिल्वर हो गया, इसको भी दो कर दो, अब नाइट्रोजन खुद बैलेंस हो गया दो और यहाँ से भी दो। चलिए ये हो गया क्वेश्चन नंबर सी में है aluminium, aluminium plus copper chloride, copper chloride, तो ये कॉपर क्लोराइड हो गया C U C L two, yes copper chloride है, ठीक है ना। कॉपर का वेरिएबल वैलेंसी होता है, पता ही ना, जैसे कॉपर क्लोराइड है तो C U C L two ही होगा। Aluminium chloride A L C L three, क्योंकि एल्युमिनियम का वैलेंसी थ्री, को फार्मूला बनाने जानते ही होगे, कॉपर का हो गया सी यू, ठीक है। अब यहाँ से हम लोग ऑक्सीजन भी नहीं है, हाइड्रोजन भी नहीं है, चलो तो एलिमेंट इंडिविजुअल तो बैलेंस ही एल्युमिनियम, इसको देखते हैं। तो यहाँ पर यह क्लोरीन दो है लेकिन यहाँ पर क्लोरीन तीन है, तो हम लोग क्या करते हैं, तो हमको तीन तो इसको बना नहीं सकते, तो इवन में लाना होगा। चार करेंगे तो ये तो चार नहीं हो सकता है, इसको फिर छः करना होगा। तो यहाँ पर दो लगा कर अगर इसको छः कर दे, यहाँ तीन कोफिशिएंट लगा के ये छः हो गया, तो कॉपर थ्री हो गया, तो यहाँ से भी इसको थ्री कॉपर कर दो, एल्युमिनियम दो है तो इसको यहाँ दो लगा के। क्वेश्चन नंबर डी में हमारा दिया हुआ है, ध्यान से देखिए, बेरियम क्लोराइड, तो बेरियम क्लोराइड हो गया B S C L two, yes और नो।
और पोटाशियम सल्फेट, तो पोटाशियम सल्फेट होता है के टू एस ओ फोर, जो हमारा कोई दे रहा है प्रोडक्ट में बेरियम सल्फेट, तो ये हो गया B A S O four plus potassium chloride, तो ये हो गया के सी एल। अब हमें बैलेंस करना है, बहुत ही ईजी। ऑक्सीजन पहले से बैलेंस है, बेरियम तो बैलेंस्ड ही है, क्लोरीन को देखो यहाँ पर दो है लेकिन यहाँ पर एक ही है, तो और देखो यहाँ पोटाशियम दो है, तो इसको जैसे ही बैलेंस करेंगे क्लोरीन को तो पोटाशियम खुद बैलेंस हो रहा है। तो समझ में आता है, ये सब हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस करके रखा था कि कैसे कोई भी इक्वेशन को बैलेंस करना है। तो उस अगर वो सब वीडियो नहीं देखो तो जाकर देख लो प्लीज़, तब आपको समझ में आ जाएगा, पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा। कोई भी टिपिकल क्वेश्चन दे तो उसको कैसे बैलेंस करना है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, हम लोग मिलेंगे क्वेश्चन नंबर एट के साथ। एट में फिर वही दिया है हमारा, बैलेंस करना है केमिकल इक्वेशन को और उसमें केमिकल इक्वेशन का नाम भी लिखना है। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए tata bye bye, have a nice day.